Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक अमेज़न एसोसिएट हैं, आप Amazon Affiliate के थ्रू अर्निंग करते हैं, आपने Amazon Affiliate का अकाउंट बनाया हुआ है, लेकिन आपने उसमें अब तक अपना बैंक अकाउंट ऐड नहीं किया, आपको ये नहीं पता कि उसमें बैंक अकाउंट कैसे ऐड करते हैं, बैंक की सारी डिटेल्स कैसे ऐड करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आप अपने Amazon Affiliate account को बैंक से कैसे लिंक कर सकते हैं, उसमें बैंक अकाउंट कैसे ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको ये सीखना है कि Amazon Affiliate का अकाउंट कैसे बनाते हैं तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहां से जाके इजीली उसे सीख सकते हैं। और तो इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें और उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। आप ये मोबाइल फ़ोन में भी कर सकते हैं इन्हीं स्टेप्स को जो मैं आपको यहाँ पे लैपटॉप में सिखाऊंगा। यहाँ पे स्क्रीन बड़ी है तो इसमें आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले गूगल खोल लेना है क्रोम ब्राउज़र में, किसी भी एक ब्राउज़र में खोल सकते हैं, पर मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा क्रोम ब्राउज़र यूज़ करें, ये सेफ़ है और अच्छा भी है। और यहाँ पे हमें टाइप करना है Amazon Affiliate, एंटर कर देना है। तो हमें यहाँ पे ये Amazon Affiliate ये सबसे ऊपर ही आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है हमें इस वेबसाइट पे। और यहाँ पे हमें अपने जो भी हमारा Amazon Affiliate का अकाउंट है, हमें उसमें यहाँ पे साइन इन करके अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड से उसमें साइन इन कर लेना है। तो मैं इसमें जल्दी से साइन इन कर लेता हूँ इस पर क्लिक करके। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें साइन इन कर लिया है, इस तरीके से साइन इन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको ऊपर अपनी ईमेल आईडी दिखाई देगी, मैं ऊपर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी आएगी जिससे आपने अकाउंट बनाया है, ठीक है। यहाँ पे शो होगा वो। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे आपको अपनी आईडी के ऊपर कर्सर लेके जाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी सेटिंग्स यहाँ पे ऑप्शंस आएंगे, तो यहाँ पे आपको अकाउंट सेटिंग के अंदर जाना है, इस पर क्लिक करके अकाउंट सेटिंग में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ से आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं, अपना पासवर्ड चेंज करना हो, वेबसाइट एप्लीकेशन में कुछ एडिट करना हो, इंफॉर्मेशन कोई भी आपको यहाँ पे कुछ भी एडिट करना हो अपने अकाउंट के अंदर, वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे पेमेंट एंड टैक्स इंफॉर्मेशन आ जाती है। तो जब आप पहली बार करेंगे तो आपको यहाँ पे चेंज Payment Method इसके ऊपर क्लिक करना होगा। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये हमें दूसरे पेज पे ले जाएगा, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमसे ये दोबारा साइन इन करने के लिए कह रहा है, तो मैं जल्दी से पासवर्ड डाल के यहाँ पे साइन इन कर देता हूँ। तो साइन इन पे क्लिक करने के बाद ये मुझे टू स्टेप वेरिफिकेशन के लिए एक कोड पूछ रहा है कि टेक्स्ट करना है या कॉल करना है, तो मैं टेक्स्ट पे कर लेता हूँ और सेंड OTP पे क्लिक कर देता हूँ।
तो मैंने यहाँ पे अपना ओटीपी एंटर कर दिया है, अब साइन इन कर लूँगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से पेज आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पे होम है, योर एसोसिएट अकाउंट है, योर पेमेंट मेथड है। मैंने इसमें ऑलरेडी एक ऐड किया हुआ है, लेकिन आपके सामने यहाँ पे तीन चार ऑप्शन आ जाएंगे, पे बी, पे मी बाय एन ई एफ टी, और भी काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे आपको इसके साथ कि डायरेक्टली बैंक में पे करना है, आपको उसमें से यही एन ई एफ टी वाला सिलेक्ट करना है। और इसमें आपको यहाँ पे लिखा हुआ है कि हज़ार रुपये मिनिमम अर्निंग है, जब तक आपके अकाउंट में, इस एफिलिएट अकाउंट में हज़ार रुपये नहीं हो जाते तब तक आप उसने अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले आपको बैंक लोकेशन सिलेक्ट करनी है, आपका बैंक किस कंट्री में है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। अपनी बैंक की करेंसी आपको इस वाले यहाँ पे इस वाले सेक्शन में सिलेक्ट कर लेनी है कि कौन सी करेंसी, अगर आप इंडिया से हैं तो इंडियन रुपीस, अगर आप किसी अदर कंट्री से हैं तो उस हिसाब से डॉलर, जो भी आपकी करेंसी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बैंक अकाउंट होल्डर नेम आता है यहाँ पे कि जिस नाम से आपका बैंक में जो भी नाम है आपका बैंक अकाउंट जिस नाम से है वो नाम आपको इस बॉक्स के अंदर एडिट यहाँ पे अंदर करना है, ठीक है, यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद नीचे उसी बैंक अकाउंट नंबर है, यहाँ पे यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट का नंबर डालना है और यहाँ पे कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर, उसी नंबर को आपको दोबारा डालना है अपने अकाउंट नंबर को। उसके बाद नीचे आपको अपना बैंक का नाम डालना है, जो भी आपका बैंक का नाम है वो यहाँ पे आप फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद इधर आपको I F S C code डालना है। I F S C code आपकी चेकबुक पे भी होता है, ठीक है, या फिर आपकी जो स्टेटमेंट आती है उस पर भी आपको बैंक की जो स्टेटमेंट होती है उस पर भी आपको I F S C code मिल जाएगा। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे पूछ रहा है for U S tax purpose are you a U S person, तो अगर आप यू एस पर्सन हैं तो येस करेंगे, अगर नहीं है तो नो पे रहने देंगे। और उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपल इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी जो भी ये डिटेल्स हैं, आपकी जो भी बैंक डिटेल्स हैं वो इसमें एडिट हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी इस अकाउंट एफिलिएट अकाउंट के साथ, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने बैंक डिटेल्स को अपने अमेज़न एसोसिएट अकाउंट में ऐड कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने Amazon Affiliate account के अंदर अपने बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं, उसे लिंक कर सकते हैं अपने बैंक से। तो अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपको क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.